जय हिंद। हम लोग क्लास 10th एनसीईआरटी गणित पढ़ रहे हैं और यह वीडियो प्रश्नावली 4.4 से है जो कि द्विघात समीकरण के अंतर्गत आता है। और इस वीडियो में हम लोग प्रश्नावली 4.4 का प्रश्न संख्या 4 हल कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं प्रश्न। प्रश्न 4 हमारे पास है, क्या निम्न स्थितियां संभव है, यदि है तो उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। बोला जा रहा है दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष है, 4 वर्ष पूर्व उनकी आयु वर्षों में का गुणनफल 48 था। देखिए हमारे पास प्रश्न है कि यहाँ पे दो मित्र है, प्रश्न में दो मित्र है और दोनों की आयु का योग 20 वर्ष है, ठीक है। तो देखिए अगर एक के आयु अगर हम लोग 20 वर्ष मानते हैं तो दूसरा जो होगा वो 20 माइनस एक्स होगा। अगर उन अगर हम लोग ऐसा करते हैं तो देखिए इनका योग जो निकल करके आएगा वो 20 वर्ष आएगा। देखिए जब हम लोग इसको 20 वर्ष यहाँ पे देखिए प्रूफ कर सकते हैं, x प्लस बीस माइनस एक्स, तो देखिए यहाँ पे योग कर दिए हैं तो देखिए x और x कट गया तो हमारे पास जो है 20 वर्ष आ गया। यानी कि पहला मित्र की आयु अगर x वर्ष है तो दूसरा मित्र की आयु 20 माइनस एक्स वर्ष है। उसके बाद प्रश्न में बोला जा रहा है 4 वर्ष पूर्व, तो देखिए अगर हम लोग इसमें 4 वर्ष घटा देते हैं तो हमारे पास समीकरण आ जाएगा x माइनस फोर, और इसमें भी जो है 4 वर्ष अगर हम लोग घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा, देखिए 20 माइनस एक्स और माइनस फोर, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा 16 माइनस एक्स, ठीक है। और फिर बोला गया 4 वर्ष पूर्व उनका आयु का गुणनफल, यानी इन लोग का जो गुणनफल है, इन लोग का जो मल्टीप्लाई है गुणनफल है, तो वो कितना है, तो वह दिया गया है हमें 48, ठीक है, ये इतना दिया गया है। देखिए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन में यही लिखेंगे, लिखेंगे यहाँ पे माना पहले मित्र की आयु x वर्ष तथा दूसरे मित्र की आयु 20 माइनस एक्स वर्ष, ठीक है। चलिए पहले हम लोग लिख लेते हैं। तो हमने लिख दिया माना पहले मित्र की आयु x वर्ष तथा दूसरे मित्र की आयु 20 माइनस एक्स वर्ष, ठीक है। पहले मित्र की आयु x वर्ष तथा दूसरे मित्र की आयु 20 माइनस एक्स वर्ष। उसके बाद लिखेंगे 4 वर्ष पूर्व पहले मित्र की आयु जो होगा x माइनस फोर होगा और 4 वर्ष पूर्व दूसरे मित्र की आयु सोलह माइनस एक्स होगा, ठीक है। तो हम लोग इसको भी लिख लेते हैं। तो हम लोग लिख लिए हैं 4 वर्ष पूर्व पहले मित्र की आयु x माइनस फोर वर्ष होगा। देखिए 4 वर्ष पहले x माइनस फोर वर्ष होगा तथा 4 वर्ष पूर्व दूसरे मित्र की आयु, देखिए तो दूसरे मित्र की आयु में भी हम लोग 4 वर्ष घटा देंगे तो हमारे पास निकल के आएगा सोलह, बीस में से 4 घटा तो बचा 16, यानी कि 16 माइनस एक्स होगा, ठीक है। अब देखिए प्रश्नानुसार हम लोग लिख सकते हैं। देखिए हम लोग लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार बोला जा रहा है कि उनकी आयु का जो गुणनफल है 4 वर्ष पहले वो कितना है, तो 48 है। तो देखिए 4 वर्ष पहले का जो आयु है हमारे पास वो है x माइनस फोर और दूसरे का है सोलह माइनस एक्स, ठीक है, बराबर हो गया यहाँ पे अड़तालीस। आगे देखते हैं हम लोग, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, हम लोग सॉल्व करेंगे, x को 16 से गुना करेंगे तो हमारे पास होगा सोलह एक्स, फिर x को माइनस एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे प्लस माइनस कितना होगा, माइनस सोलह चौके हो जाएगा चौंसठ, ठीक है। उसके बाद माइनस माइनस प्लस यहाँ हो जाएगा फोर एक्स, बराबर हो गया यहाँ पे अड़तालीस, ठीक है। उसके बाद देखिए तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जो x का जो घात है उसको हम लोग घटते हुए क्रम में लिखते हैं। तो सबसे पहले देखिए एक्स स्क्वायर पहले आएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर, उसके बाद यहाँ पे हो गया प्लस सोलह एक्स, उसके बाद यहाँ पे प्लस फोर एक्स माइनस चौंसठ है और ये अड़तालीस है, हम लोग बराबर के जब इस साइड में ले आएंगे तो हो जाएगा यहाँ पे माइनस अड़तालीस बराबर हो गया जीरो। आगे देखते हैं तो माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे देखिए प्लस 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 हो जाएगा सोलह और चार हो गया बीस, यानी कि प्लस बीस एक्स हो गया, और माइनस माइनस यहाँ पर भी हो जाएगा प्लस, तो आठ चार बारह बचा दो, बचा एक, छः चार दस और दो, छः चार दस हो गया और एक कितना हो गया ग्यारह, तो यहाँ पे एक सौ बारह हो गया, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा माइनस में रहेगा ये, तो यहाँ पे माइनस हो गया, बराबर हो गया जीरो, ठीक है। तो देखिए अब हम लोग यहाँ पे माइनस को कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास क्या निकल करके आएगा, माइनस को कॉमन ले लेते हैं तो या जो प्लस जो प्लस में है वो माइनस में हो जाएगा और जो माइनस में है वो प्लस में हो जाएगा। तो प्लस बीस एक्स है तो यहाँ हो जाएगा माइनस बीस एक्स, और ये माइनस एक सौ बारह है तो हो जाएगा प्लस एक सौ बारह, ठीक है, बराबर हो गया यहाँ पे जीरो। अब देखिए माइनस वन है यहाँ पे है तो इधर भेज देंगे तो ये जीरो में हो जाएगा, यानी कि सिर्फ हमारे पास बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस बीस एक्स प्लस एक सौ बारह बराबर जीरो। अब देखिए यहाँ पे बोला जा रहा था कि क्या निम्न स्थितियां संभव है, यदि संभव है तो उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो संभव की स्थिति हम लोग कैसे ज्ञात कर सकते हैं, तो हम लोग विविधकर का मान निकाल करके हम लोग यहाँ पे x का वैल्यू निकालना क्या संभव है तो इसको हम लोग ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमारे पास विविधकर यानी डिस्क्रिमिनेंट d बराबर से अगर जीरो से वैल्यू कम आया तो हम लोग बोल सकते हैं कि दी, दिया गया समीकरण का वास्तविक मूल नहीं होगा और दी गई समीकरण का जो है इस, इसमें स्थिति भी संभव नहीं होगा, ठीक है। यानी कि दिया गया समीकरण में हम लोग जो आयु का मान निकालना है, दोनों का आयु निकालना है, तो उसको हम लोग नहीं निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे a का वैल्यू कितना है, तो a का वैल्यू हमारे पास वन है, उसके बाद b का वैल्यू है माइनस बीस और c का वैल्यू, ठीक है, तो हमारे पास जो c का वैल्यू है वो है एक सौ बारह, ठीक है। अब देखिए यहाँ देखते हैं हम लोग, तो देखिए d बराबर से होता है b square minus four A C, ठीक है, विविध कर। तो बी स्क्वायर मतलब कि माइनस बीस का हो गया होल स्क्वायर, ठीक है, minus B four A C, four A का वैल्यू देखिए यहाँ पे वन है और सी का वैल्यू यहाँ पे एक सौ बारह है। तो यहाँ पे माइनस बीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ और यहाँ पे जब हम लोग गुना करेंगे तो चार दुना हो गया आठ, चार एका चार और चार एका चार, यानी कि चार सौ अड़तालीस। अब देखिए यहाँ पे 448 में से अगर 400 गया तो सिर्फ 48 बचेगा, लेकिन माइनस में बचेगा, ठीक है, जो कि जीरो से वैल्यू जो है ये छोटा है। तो हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि अतः दिया गया समीकरण के वास्तविक मूल नहीं होंगे और दिया गया समीकरण में आयु निकालना संभव नहीं है, ठीक है। तो ये, यही चीज़ हम लोग लिख लेते हैं पहले। तो हम लोग लिख सकते हैं अतः दी गई समीकरण के वास्तविक मूल नहीं होगा, अतः दिया गया या फिर दी गई स्थिति संभव नहीं है, ठीक है। तो इस समीकरण, इस यहाँ पे जो दिया गया है क्वेश्चन, उसमें हम लोग आयु जो है नहीं ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो डी का मान आया है वो माइनस में है, ठीक है। अगर ये माइनस में होता है तो हम लोग जो द्विघात समीकरण होता है उसमें हम लोग मूल नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यह इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन ये होगा। तो मिलते हैं हम लोग फिर अगले वीडियो में।